नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों, कल रात से यूरोपियन क्लब कप शुरू हो गया और ये भारत के लिए बड़ा खास है क्योंकि भारत के तेरह खिलाड़ी इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि डी गुकेश Olympiad के बाद क्लासिकल शतरंज खेल रहे हैं और शायद विश्व चैंपियनशिप पहले आखिरी बार क्लासिकल शतरंज। तो कुछ मुकाबले शायद दो तीन राउंड वो खेलेंगे अपनी टीम सुपर चेस के लिए। कल उनकी टीम का मुकाबला था गैम्बिट बोनोवे टीम के साथ और उनके सामने थे पहले बोर्ड पर सीनियर ग्रैंड मास्टर मुर्जिर पेट्रोशन। सो देखते हैं क्या कुछ हुआ गुकेश के मुकाबले में और इसके बाद बात करेंगे यूरोपियन क्लब कप की। और तो गुकेश सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, डी फोर से शुरुआत हुई, नाइट एफ सिक्स, गुकेश ने खेला सी फोर, ई सिक्स, यहाँ पर गुकेश खेलते हैं knight F three, so bishop B four check आता है यहाँ पर। एंड now बोगो इंडियन जो है ये ओपनिंग यहाँ पर हो जाती है। गुकेश खेलते हैं knight B D two, so B six and now Gukesh A three करके सवाल पूछते हैं इस बिशप से, क्या करेंगे आप। बिशप डी टू पे मार देता है, नाइट एफ वाले से डी टू मारते हैं यहाँ पर गुकेश। अपोनेंट खेलते हैं बिशप बी सेवन, तो गुकेश यहाँ पे जवाब देते हैं ई थ्री खेल। अपोनेंट कैसल कर लेते हैं यहाँ पर ग्रैंड मास्टर पेट्रोशन एंड यहाँ पर गुकेश खेलते हैं बी थ्री। अच्छा, गुकेश की एक जो सबसे बड़ी काबिलियत पिछले कुछ समय में उभर करके आई है कि एक तो वो इस स्थिति में पहुंच गए हैं कि अब वो ओपनिंग के साथ खेल लेते हैं सही मायनों में। वो कुछ ऐसी ओपनिंग भी खेल जाते हैं स्लो करके कि जहाँ पर वो अपोनेंट को कंफ्यूज कर, और उनके अंदर इस चीज़ की समझ बहुत अच्छी डेवलप हो चुकी है कि कौन सा पीस कहाँ होगा तो उनके लिए बेहतर रहेगा। अब आप इस पूरी गेम को देखना कि कैसे वो अपोनेंट पेट्रोशन को जो है उलझा के रखते हैं ओपनिंग। अपोनेंट खेलते हैं D five, Petrosian D five मार देते हैं, क्वीन डी फाइव पे आ जा रहा है, ओपनिंग में क्वीन आ गया एकदम एडवांस होते हुए। गुकेश को कोई फिक्र नहीं है, वो खेलते हैं बिशप बी टू। अपोनेंट खेलते हैं नाइट बी डी सेवन और अब गुकेश यहाँ पे खेलते हैं एफ थ्री। जी हाँ, राजा सेंटर पर है और अब ई फोर आ रहा है। बार बार एक बार जरूर देखिएगा कि गुकेश के राजा को लेकर के जब भी आप चिंतित होंगे तो आप ये देखेंगे कि अपोनेंट के कोई भी पीसेस जो है वो उनके राजा की तरफ आ ही नहीं पा रहे हैं। और ये सबसे बड़ी कारण होता है कि जब भी वो राजा को ओपन करके अटैक करने की कोशिश करते हैं, आगे भी इस गेम में होगा। सी फाइव के अपोनेंट ने सेंटर को चैलेंज किया, गुकेश का जो प्लान था ई फोर उन्होंने खेल दिया, क्वीन जाता है जी फाइव और अब गुकेश खेलते हैं queen E two. Opponent C into D four मारता है, बिशप डी फोर। जो एक कॉमन थ्योरी यही कहती है ना कि अगर अपोनेंट का सेंटर पर रखा है किंग तो आप जितना ओपन कर दें पोजीशन उतना अच्छा है। बिशप डी फोर, अपोनेंट आता है नाइट सी फाइव। अच्छा, ये पोजीशन तक आने में देखने में ऐसा लग रहा है कि ब्लैक काफ़ी अच्छा कर रहा है। आप देखिए कि ये क्वीन यहाँ पे प्रेशर रखे हुए है, किंग के आसपास डार्क स्क्वायर पे कवर कर रहा है, ये नाइट ऊपर आ गया है, ये बिशप भी ठीक ही था थोड़ी देर पहले तक, रुक जल्दी से जो है वो सेंटर पे आने वाले हैं।
लेकिन इन अगर हम देखें ध्यान से तो वाइट के कैंप में अभी भी आप देखो तो ये बिशप अंदर फंसा हुआ है, क्वीन उसके रास्ते में बैठा है। देखने में मतलब नॉर्मल ऐसा लगता है कि शायद उतना अच्छा नहीं होगा वाइट, लेकिन वाइट सॉलिड है यहाँ पर। वाइट ने सेंटर ले लिया है और आने वाले समय में आप देखोगे कैसे गुकेश के मोहरे इंप्रूव होंगे और अपोनेंट के मोहरे पीछे की तरफ जाएंगे। गुकेश खेलते हैं क्वीन एफ टू, बिशप के लिए जगह खोल देते हैं, सी फाइव पे प्रेशर बनाते हैं। अपोनेंट आते हैं rook D eight and now Gukesh आ जाते हैं यहाँ पे रुक ए डी वन। जो ये एक प्रेशर टाइप का क्रिएट हो रहा था यहाँ पे, उसको उन्होंने रिलीज़ कर दिया एनीवे, और ये बिशप भी अभी मूव होगा। अपोनेंट ने खेला, अब यहाँ से शुरू होती है कहानी। यहाँ पर जो बेस्ट मूव है अपोनेंट का वो रुक के सी एट ले आना चाहिए था, उन्होंने नाइट पीछे गए यहाँ पर और गुकेश ने खेला बी फोर, नाइट जाता है वापस डी सेवन, गुकेश का आ जाता है बिशप ई टू। तो ये पिछली दो तीन चालों में देखिए गुकेश का पोजीशन इंप्रूव हो गया। एंड then फिर अपोनेंट पोजीशन की आखिरी गलती करते हैं, मतलब आखिरी गलती मतलब वो गलती कर देते हैं जिसके बाद गुकेश सडनली जो है वो बेटर होने लगे। अपोनेंट खेलते हैं ए फाइव और यहाँ पर गुकेश आँक चुके थे पहले से कि उनके लिए बी फाइव जो है वो बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर वो यहाँ पे फिक्स कर देंगे वीकनेस का, आ, ये काफ़ी कॉस्ट करेगा। और इसको अगर आप ढकने के लिए नाइट सी फाइव आओगे तो एक्सचेंज के बाद एक पास पॉन उनको मिल जाएगा। नाइट सी फाइव आए, जो कि वही हुआ उस वीकनेस को ढकने के लिए अपोनेंट। अब गुकेश ने कर लिया कैसल, और अब आप कंपेयर करोगे गुकेश का कैसल भी हो गया, पीसेस भी सारे ठीक है, और यहाँ पर सी फाइव पर एक थ्रेट भी क्रिएट हो रहा है, नाइट सी फोर भी आ रहा है, बी सिक्स प्रेशर पे आ सकता है। तो उनके अपोनेंट ने खेला knight D six, most probably knight C four को रोकने के हिसाब से। बट गुकेश यहाँ पर अब एक और थ्योरी डेवलप करते हैं कि वो देखते हैं कि ये जो पीसेस के बीच में पीसेस सारे इस तरफ ही हैं और ये क्वीन अलग पड़ा हुआ है, कॉम्बिनेशन का बड़ा इशू है। तो उन्होंने खेला एच फोर और क्वीन को यहाँ से धक्का, क्वीन गया ई सेवन पे एंड नाउ वो खेलते हैं जी थ्री। मे बी मे बी यहाँ पे बिशप सी फाइव भी मारा जा सकता था और वो भी विनिंग दिखा रहा है, but anyway G three opponent ने खेला रुक सी एट, गुकेश खेलते हैं रुक सी वन, रुक सी सेवन, वो बिशप सी फाइव कभी भी मार सकते थे। फाइनली उन्होंने बिशप सी फाइव यहाँ पे मारा, B into C five and now यहाँ पर ए फोर। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो चाल है ये अच्छी नहीं है because of knight into B five, है ना। तो इसीलिए यहाँ पे पहले ए फोर सिक्योर किया, उन्होंने खेला knight F five, so now knight finally C four पर आ गया, नाइट डी फोर पर आके बैठता है और गुकेश नाइट ए फाइव मार लेते हो। ये पोजीशन पे गुकेश एक पॉन अप थे, दो कनेक्टेड पास पॉन है साइड से। अब इसके बाद दूसरा फेज शुरू होता है गेम का कि विन कैसे करना है। अपोनेंट ने खेला रुक एट, नाइट बी सेवन, ये भी एक्सचेंज हो गया, रुक सी फोर से डिफेंड किया, उन्होंने रुक ए सेवन से अटैक किया, तो बिशप डी वन से डिफेंड। बट ये नाइट जो था वो डी फोर पे बड़ा अच्छा बैठा हुआ था, दो पान पास्ट पॉन बढ़े बढ़े थे लेकिन अभी आगे नहीं बढ़ रहे।
बिशप सी टू, तो गुकेश ने अपने पीसेस को इम्प्रूव किया। Queen D six, king G two, इन्होंने किया एच फाइव। गुकेश जाते हैं rook D one, queen B six, rook D three and then E five, bishop D one, rook C seven, queen D two आए यहाँ पर Gukesh and then queen E six. थोड़ी देर तक यूँ ही चलता रहा, queen C one, queen B six and then Gukesh ने खेला rook D two and then queen A five. और अब यहाँ पर गुकेश जो है वो बढ़िया चाल ढूंढ के निकालते हैं। आप लोग चाहे तो पॉज करके सोचिए कि आप क्या करोगे, आप मतलब जीतेंगे कैसे इसमें। तो गुकेश ने खेला यहाँ पर एफ फोर, ये बहुत ही अच्छी चाल है। आप जैसा कि देख सकते हो कि पॉन इंटू एफ फोर मारोगे आप तो रुक इंटू डी फोर आ रहा है, क्योंकि ये पिन है यहाँ पर सी का पॉन। सो ये चाल आ गई और इसके बाद गेम रुक एट गए वो, क्योंकि ये देखिए यही एक चीज़ है जिसको कहते हैं ना प्रिंसिपल ऑफ सेकंड वीकनेस। तो अब आप जबकि आपके सारे मोहरे जो है ये दो पॉन को आगे बढ़ने से रोकने में बिजी हो चुके हैं, तो बोर्ड के दूसरे हिस्से पे कुछ ना कुछ कमजोरी ज़रूर उभरेगी और गुकेश ने उसी सिद्धांत का बड़े आसानी से फॉलो किया एंड then ये पॉन मार लिया, वो भी मार भी नहीं सकते थे उसके बाद भी। रुक डी थ्री आया यहाँ पर और फिर देन अपोनेंट ने रुक सी डी सेवन खेला और जैसे ही रुक सी डी सेवन खेला ये सी फाइव का पॉन भी चला गया, क्योंकि और कोई ऑप्शन था नहीं यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने के लिए। तो एंड देन ये पोजीशन आया, थोड़ी देर बाद पीसेस एक्सचेंज हुए, गुकेश के दोनों पॉन जो है वो भागने लग गए और यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया सैंतालीसवीं चाल में ग्रैंड मास्टर पेट्रोसन ने। तो ये गुकेश की एक शानदार जीत, जीत के बाद मिले हैं जीरो दशमलव नौ अंक, मतलब करीब एक अंक। तो गुकेश पहुंच गए हैं टू सेवन नाइन फाइव पर। अभी इस टूर्नामेंट में एक दो राउंड और खेलेंगे वो, तो देखते हैं क्या इसी टूर्नामेंट में अट्ठाईस सौ पार करेंगे, विश्व चैंपियनशिप क्या अट्ठाईस सौ रेटिंग के साथ जाएंगे या फिर, या फिर सत्ताईस सौ अंठानवे निन्यानवे के आसपास रहेंगे। ये था गुकेश का पहले राउंड का गेम। पहले दिन अर्जुन जीते हैं और Praggnanandhaa को हार का सामना करना पड़ा है पहले दिन। अगर होगा, पॉसिबल होगा तो उस पर भी करके आपके सामने। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain. जय हिंद दोस्तों।